दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं Live Demo के साथ किस तरीके से UPPSC RO ARO का फॉर्म आप लोग भरेंगे। फॉर्म प्रारंभ हो चुके हैं, आप लोग भर सकते हैं। सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है, government job centre dot com, link video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। यहाँ पर RO ARO की पोस्ट मिल जाएगी, इस पर क्लिक करेंगे आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाएगा अप्लाई ऑनलाइन का, यहाँ पर क्लिक करेंगे आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर सारे नोटिफिकेशन आपको दिखेंगे। सबसे पहला नोटिफिकेशन समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी का है, 9 नवंबर 2023 तक इसमें फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ अप्लाई लिखा हुआ है, अप्लाई पे क्लिक करेंगे। इस तरीके से पेज आपके सामने खुलेगा। यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा लास्ट में ऑथेंटिकेट विद OTR, आपको इस बटन पे क्लिक करना होगा। इस तरीके से पेज आपके सामने खुलेगा। यहाँ लिखा हुआ है ऑथेंटिकेट विद OTR server, यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर पूछ रहा है क्या आपने अपना OTR registration complete कर लिया है, तो अगर कर लिया है तो आप यस पे क्लिक करेंगे, नहीं किया तो नो पे क्लिक करेंगे। अगर नहीं किया है तो यहाँ पर नो पे क्लिक कर देंगे तो आपको OTR की वेबसाइट पर भेज देगा। वहाँ पर आपको पहले OTR registration करना होगा। OTR registration करने के बाद सबमिट करेंगे, वो आपको OTR number allot होगा। फिर आप वापस इस, इसी पेज पर आओगे, यहाँ पर यस पे क्लिक करोगे। अब यहाँ पर गो पे क्लिक करोगे। अब यहाँ पर आपको अपना OTR number डाल करके प्रोसीड पे क्लिक करना है। इस तरीके से कंफर्मेशन पेज खुलेगा। यहाँ पर आपका नाम दिखाएगा, फादर नेम, मदर्स नेम, सारी डिटेल्स आपको दिखाएगा। इसको आप चेक कर लो, सही है। अगर आपका ही OTR खुला है तो यहाँ पर क्लिक here to authenticate पे आप क्लिक कर देंगे। इस तरीके से आपके सामने पेज ओपन होगा। यहाँ पर बोल रहा है कैसे आप अपने ऑथेंटिकेट करेंगे, OTP के थ्रू या पासवर्ड के थ्रू, ठीक है। तो मैं कहूँगा अगर आपको पासवर्ड याद है तो आप पासवर्ड के थ्रू कर लो, क्योंकि OTP के थ्रू करेंगे तो काफ़ी आपको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है प्लीज़ सेलेक्ट OTP device. तो यहाँ पर कह रहा है आप मोबाइल नंबर पर OTP चाहते हैं या ईमेल आईडी पर चाहती हैं। तो यहाँ पर मोबाइल नंबर पर क्लिक कर लिया, OTP भेज दिया गया है। यह कुल मिलाकर के आधा घंटा इंतजार करने के बाद अब ये पेज लॉगिन हुआ है। OTR की वेबसाइट बड़ा परेशान कर रही है, तो इस वजह से आपको दिक्कत आएगी आएगी आएगी, ठीक है। अब यहाँ पर इस तरीके से देखिए खुलेगा। यहाँ पर बता रहा है कि online application form submission based on OTR, यानी यहाँ पर जो भी डिटेल आपको दिखाई दे रही हैं तो ये सब OTR के बेस पर दिखाई दे रहे हैं। जो OTR form में आपने भरा होगा वही सारी डिटेल यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। तो अब यहाँ पर देख लो, पोस्ट का नेम दिखा रहा है समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, ठीक है। 1 जुलाई 2023 से आपकी एज काउंट की जाएगी। यहाँ पर आपका नाम लिख करके आ गया है, यहाँ पर फादर्स नेम लिख करके आ गया।
यहाँ पर मदर्स नेम लिख करके आ गया, यहाँ पर जेंडर लिख करके आ गया है। ये हमने कुछ नहीं भरा, सब ओटीआर से ऑटोमेटिक इसने फेच कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर देखिए पोस्ट डिटेल्स में बता रहा है समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी एग्जामिनेशन, पे स्केल बता रहा है, अपर एज बता रहा है, नंबर ऑफ पोस्ट बता रहा है। अब यहाँ पर नीचे दिखा रहा है authentication successful as per OTR server responses. अब यहाँ पर आके आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। ये सारा डेटा ओटीआर का था, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपका मेन फॉर्म आया हुआ है। अब यहाँ पर देखिए कैंडिडेट का नाम भरा आया है, ओटीआर से ही है। ये सारी डिटेल्स जो हाईलाइट नहीं है, लिखा हुआ है व्यू ओनली, इनको केवल आप देख सकते हो, इसमें कोई संशोधन नहीं कर सकते हो क्योंकि ये ओटीआर से ही सारा डेटा फेच किया हुआ है। हाई स्कूल की डिटेल्स भी ओटीआर से ही फेच की गई हैं। अब यहाँ पर देखो तो इंटर के बाद की जो डिटेल्स हैं, मतलब हाई स्कूल के बाद की, इनको यहाँ पर आप भर सकते हो। आपने ओटीआर में इंटर की डिटेल, ग्रेजुएशन की डिटेल, बीएड की डिटेल या अन्य कोई डिटेल भरी है तो वो यहाँ पर फेच नहीं करेगा। उसको गलत भरा है, सही भरा है, ओटीआर में उसको भरा रहने दो। मतलब मेन ये कि आपकी बेसिक डिटेल भराई होनी चाहिए और हाई स्कूल की डिटेल सही होनी चाहिए। अब यहाँ पर देखो आपको बाकी डिटेल आपको यहाँ पर खुद भरना पड़ेगा। जैसे कि बोला है बैचलर्स डिग्री, तो बैचलर्स डिग्री ग्रेजुएशन आपने किया हुआ तो यस करना है, ठीक है। बोर्ड यूनिवर्सिटी नेम एनए लिख करके आ रहा है, इसको छोड़ दो, कुछ कर ही नहीं सकते, इसमें ऑप्शन ही नहीं आ रहा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर बोला ओ लेवल आपके पास है तो यस करो, हमारे पास तो नहीं है तो हम कर देंगे नो। इसके बाद बोला कि आपको हिंदी टाइपिंग आती है, हमने कहा नहीं आती है तो हमने कर दिया नो, ठीक है। आपको आती तो यस करना आप। इसके बाद बोल रहा है कि आपको इंग्लिश टाइपिंग आती है, हम बोल रहे हैं नो, नहीं आती है, ठीक है। इतना सब करने के बाद यहाँ पर एन एफ एच ई वी जो कैप्चा कोड लिखा हुआ है ये डालोगे। आपको यहाँ पर जो आपके ऊपर अप्लीकेबल है, जो आपके पास क्वालिफिकेशन है, ठीक है, उसमें यस करना, नहीं है तो नो करना। आपको बता दें समीक्षा अधिकारी के लिए नीचे की कोई भी तीनों जरूरत नहीं, समीक्षा अधिकारी के लिए केवल ग्रेजुएशन जरूरत है आरओ वाली पोस्ट के लिए, तो वो हमने यहाँ पर डाला हुआ है। बाकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डिटेल समझना चाहे तो तब इस, इस पर हमने एक ये वाला देखो डिटेल्ड वीडियो बनाया हुआ है, यहाँ पर जाकर के RO ARO का complete eligibility criteria department wise समझ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर हमने डाल दिया। अब यहाँ पर देखिए अगर ये सामने एन ए एन ए लिखा हुआ है इस, तो इससे इसकी टेंशन मत लो, ये बाय डिफ़ॉल्ट आ रहा है लोक सेवा आयोग की वेबसाइट से, उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, इसको रहने दो। हो सकता है आगे आपको ये डालने का विकल्प दे, ठीक है। फिलहाल हम proceed for entering other detail पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर लिखा आ रहा है कि candidates are advise to use dashboard services to complete the application form. करें डैशबोर्ड सर्विसेज से आप अपना फॉर्म कंप्लीट कर सकते हो। अभी देखेंगे हम लोग।
फिर बोला part two form filling, fee deposition, print application, check status, modify application, ये सारा फॉर्म आप पार्ट मतलब डैशबोर्ड सर्विसेज से कर सकते हो। अब डैशबोर्ड सर्विसेज कहाँ मिलेगा अभी बता दूंगा मैं आपको, ठीक है। Dashboard provides the summarised information regarding the progress of application form. अच्छा करा, ठीक है, वहां से कर सकते हो, तभी हम चल रहे हैं डैशबोर्ड पे। फिलहाल काइंडली प्रोसीड पार्ट टू यहाँ लिखा हुआ है, हम क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक कर देंगे। अब ये देखिए आपका फॉर्म इस तरीके से खुल करके आ गया है, सबमिट एप्लीकेशन फॉर एग्जामिनेशन, ठीक है। तो ये बेसिक डिटेल्स आपकी आ गई हैं, फोटो और सिग्नेचर बाय डिफॉल्ट ये ओटीआर से ही उठाए गए हैं, यहाँ पर आपको अपलोड नहीं करना, ठीक है। अगर आप फोटो सिग्नेचर बदलना चाहते हो तो ओटीआर की वेबसाइट में जाकर के वहाँ से बदल सकते हो। अब यहाँ पर देखिए ये डिटेल्स हैं, बाय डिफॉल्ट कुछ नहीं कर सकते हो। अब यहाँ पर देखो ये हाई स्कूल की डिटेल हो गई। अब यहाँ पर ग्रेजुएशन में हमने यस किया था तो यहाँ पर यस है, बाकी में सब देखो N A N A N A है, ठीक है। तो इसमें कुछ ना मत करो। अब यहाँ पर नीचे आ जाओ जो मेन पोस्ट है, तो यहाँ पर कह रहा है किसके लिए आप आवेदन करना चाहते हो। तो देखिए सबसे पहला है लोक सेवा आयोग। लोक सेवा आयोग में पोस्ट का नाम क्या है, सहायक समीक्षा अधिकारी लेखा। तो इसके लिए हम पात्र है ही नहीं है, तो हमें नो करना है। आप पहले पात्रता सुनिश्चित कर लेना कि आप किस पोस्ट के लिए पात्र हो, किस पोस्ट के लिए पात्र नहीं हो, तभी यस या नो करना, ठीक है। तो यहाँ पर हमने नो कर दिया। फिर बोल रहा है कि सहायक समीक्षा अधिकारी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू या लोक सेवा आयोग या सचिवालय में करना चाहते हो, तो हम इसके लिए भी आवेदन नहीं करना चाहते हैं, तो हम इसमें भी करेंगे नो, ठीक है। बाय डिफॉल्ट यहाँ पर देखो लोग से आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में यहाँ के बता भी दिया गया है, तो यहाँ से ब्यौरा आप ले सकते हो, ये चीज़ें हैं। तो अब यहाँ पर देखो कहोगे सहायक समीक्षा अधिकारी की ही केवल दिखा रहा है, समीक्षा अधिकारी को तो वैकेंसी दिखा ही नहीं रहा है, तो ऐसा नहीं है। सम, आपने ग्रेजुएशन डाल दिया यहाँ पर, तो ग्रेजुएशन में जो सामान्य स्नातक की पोस्ट है वो यहाँ पर नहीं दिखाएगा, यहाँ पर वही पोस्ट दिखा रहा है जो विशिष्ट शैक्षिक अर्हता वाली हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि अभ्यर्थियों द्वारा विशिष्ट शैक्षिक अर्हता वाले पदों हेतु उस पर स्पष्ट रूप से विकल्प देने की स्थिति में ही इन पदों पर विचार किया जाएगा। यानी इन पदों के लिए अगर आप पात्र हैं तभी आप यस करिए, नहीं तो जो सामान्य स्नातक के पद हैं वो आपके लिए लागू रहेंगे। बात समझ में आ गई? तो ये सारी चीजें हो गई। अब यहाँ पर बोला है प्रेफरेंशियल क्वालिफिकेशन, क्या आपने टेरिटोरियल आर्मी में कुछ सेवा करी है? नहीं करी है हमने। एनसीसी का क्या आपके पास बी प्रमाण पत्र है? हम कहा नहीं है। अगर आपके पास है तो आप यस करोगे। अब यहाँ पर देखिए एड्रेस डिटेल्स आ रही हैं, ये एड्रेस डिटेल्स भी ओटीआर से ही फेच होकर के आ रही हैं, तो इसको आप अच्छे से मिलान कर लो, सही है या नहीं सही है। अगर नहीं सही है तो ओटीआर में जाकर के संशोधन करना है आपको।
यहाँ से संशोधन नहीं होगा, ठीक है। अब ये डिक्लेरेशन है, हम इस पर यस करेंगे। अब यहाँ पर ये कैप्चा कोड दिया गया, कैप्चा कोड हम यहाँ पर डाल देंगे, जो कि सेम जैसे लिखा है वैसे डालना है। एक्स थ्री के, एक मिनट, एक्स थ्री के एन वाई, ठीक डाल दिया। प्रीव्यू फॉर्म पे हमने क्लिक कर लिया, ओके पे क्लिक कर लिया। अब ये फॉर्म खुल गया, इसको आप अच्छे से ऊपर से नीचे तक देख लो, पूरा फॉर्म आपका सही है या नहीं सही है, कोई दिक्कत हो तो अभी देख लो इसको, ठीक है, नहीं तो बाद में कह रहा है करेक्शन नहीं होगा। अब लिखा हुआ है सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म, तो सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पे यहाँ पर क्लिक कर देंगे हम, ठीक है। अब देखिए फॉर्म हमारा सबमिट हो रहा है और यहाँ पर ये फ़ी कंफर्मेशन विंडो आपके सामने खुल करके आ गई है। इसमें बोल रहा है कि आपको फीस पे करनी है पैंसठ रुपये की, ठीक है। और यहाँ पर फ़ी पेमेंट करने के लिए यस या नो बोल रहा है, तो फीस तो पेड करनी पड़ेगी। बाकी नीचे देखोगे तो ये फॉर्म पूरा आपको खुला वही वाला है जो भी आपके सामने आया था, ठीक है। तो यहाँ पर हम फ़ी कन्फर्मेशन विंडो पे यस कर देते हैं। अब हमें फ़ी पेमेंट की तरफ ले जाएगा, यहाँ पर हमें फ़ी पेमेंट करना है। अभी जो ओ टी आर डैशबोर्ड बता रहा था, डैशबोर्ड में आपको दिखाऊंगा, आप करते जाओ, ठीक है। बाकी सारा स्टेटस आप वहाँ से कर सकते हो। तो यहाँ से हम पेमेंट करेंगे। पेमेंट करने के लिए net banking, debit card, UPI कहीं से भी कर सकते हैं, ब्रांच में जा कर के भी आप जमा कर सकते हैं। तो फिलहाल यूपी इसकी में जो पेमेंट है यूपीआई से नहीं हो रहा है, आप लोग देख सकते हो। यूपीआई से हमने पेमेंट का ट्राई किया, ये फेल्ड हो गया है, ठीक है, हो जाना तो कोई दिक्कत नहीं, दूसरा पेमेंट हम तरीका यूज करेंगे। बाकी अब मैं आपको ओटीआर डैशबोर्ड दिखा देता हूँ। तो ओटीआर डैशबोर्ड का लिंक आपको यहाँ वेबसाइट पर मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक करके आप सीधा आ सकते हो। बाकी ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पर देखो आपको ऑप्शन दिया गया ओटीआर डैशबोर्ड का, यहाँ पर आपको ओटीआर नंबर डालना है और फिर प्रोसीड करना है। तो यहाँ पर आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के वेरीफाई करोगे, ठीक है। तो अब आपके पास जो है ओटीआर का डैशबोर्ड खुल करके आ जाएगा, यहाँ पर पूरे फॉर्म की आपको प्रोग्रेस दिखाएगा। तो देखिए ये है आपका ओटीआर डैशबोर्ड, ठीक है। ओटीआर डैशबोर्ड में यहाँ पर देखो सारा कुछ दिखाएगा आपको, जो अभी हमने फॉर्म अप्लाई किया हुआ है समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी का, वो देखो यहाँ पर दिखा रहा है। पार्ट वन हमने कंप्लीट कर दिया, पार्ट टू भी कंप्लीट कर दिया, फी पेमेंट हमें देखिए पेंडिंग दिखा रहा है, और बाकी इसमें एप्लीकेशन आईडी, डेट, टाइम, ये सारा कुछ यहाँ पर आपको दिखा देगा, ठीक है। करंट एक्टिविटी क्या हुई है, मॉडिफाई आपने किया है नहीं किया है, अपडेट आपने किया हुआ है नहीं किया हुआ है, तो ये आपका पूरा फॉर्म यहाँ से मॉडिफाई हो जाएगा। बाई चांस कभी भविष्य में आप जो है ओटीआर में चेंजेस करते हैं कुछ, तो वो डायरेक्ट आपके चेंजेस फॉर्म में नहीं होंगे, उसको आप यहीं से आकर के ये सिंक करना होगा। लिखा है sync your data with OTR, ठीक है। तो यहाँ पे सिंक करेंगे तो सारा चेंजेस जो ओटीआर में होगा वो यहाँ पर हो जाएगा। तो फी पेमेंट करने के लिए यहाँ पर दोबारा से फी पेमेंट का देखो ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्लिक कर लेते हैं, फिर से प्रोसीड करते हैं, फिर से दोबारा से यहाँ पर हम फी पेमेंट करते हैं। यहाँ पर देखिए ओटीपी डाल के सबमिट कर दिया, पेमेंट हमारा सक्सेस हो चुका है, ठीक है। अब ये वापस आपको भेज देगा उसी वेबसाइट पर जहाँ पर हम लोग थे।
प्रोसीड फॉर फाइनल सबमिशन पे क्लिक कर देंगे यहीं से। तो यहाँ पर देखिए आप लिख करके आ रहा है, फीस पेमेंट के बारे में दिखा रहा है, क्लिक here to proceed पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये देखिए फाइनली आपका फॉर्म आ चुका है, जो फॉर्म था पूरा कंप्लीट, ठीक है। और यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपका फॉर्म जो है सबमिट हो चुका है और ये आपका भरा भराया प्रिंट आउट है, ठीक है।